नमस्कार, मैं जनवक्ता Shriom Gautam और जैसा कि हमने आपको पिछले तीन महीने पहले एक खबर दी थी कि राहुल गांधी देश का प्रधानमंत्री कभी नहीं बन सकता, इसका दावा किया है डॉक्टर Subramanian Swamy ने। अब एक बार फिर से डॉक्टर Subramanian Swamy ने मोर्चा खोल दिया है राहुल गांधी के खिलाफ और आज उसी कड़ी में गृह मंत्रालय ने एक नोटिस जारी किया है राहुल गांधी को उनकी ब्रिटिश नागरिकता को लेकर। दरअसल ये वही मामला है जिसका जिक्र हमने पहले किया था और जिसके आधार पर Amethi के निर्वाचन अधिकारी के सामने ध्रुव लाल नाम के दूसरे प्रत्याशी ने उसका नामांकन रद्द करने की याचिका लगाई थी, लेकिन पता नहीं किस आधार पर, किस दबाव में वहां के निर्वाचन अधिकारी यानी कि डीएम ने राहुल गांधी के नामांकन को सही पाया था। उसके बाद डॉक्टर Subramanian Swamy ने एक लेटर लिखा गृह मंत्रालय में को, जिसमें पूरा डिटेल दिया गया कि किस तरीके से उन्होंने घपला किया, किस तरीके से देश के साथ धोखा किया और किस तरीके से ब्रिटिश नागरिक होते हुए भी राहुल गांधी भारत की संसद में एक सांसद बनके काम करते रहे। ये कितना बड़ा धोखा है देश के साथ, क्योंकि भारत का संविधान और उसका अनुच्छेद 9 कहता है कि कोई भी व्यक्ति जिसके पास किसी दूसरे देश की नागरिकता है वो भारत का नागरिक हो ही नहीं सकता। लेकिन राहुल गांधी ब्रिटिश नागरिक होते हुए भारत में चुनाव लड़ते हैं, झूठी नागरिकता के आधार पर यह चुनाव जीतते भी हैं और एक ऐसी सरकार के रिमोट कंट्रोल को चलाते हैं जिसके मुखिया मनमोहन सिंह हुआ करते थे। दरअसल यह पूरा मामला है बैंकॉप्स नाम की एक ब्रिटिश कंपनी के रजिस्ट्रेशन को लेकर जो 2003 में हुआ और जिसमें राहुल गांधी ने खुद को ब्रिटिश नागरिक बताया और अपना पता उन्होंने घोषित जो किया वो था 51 South Gate Street, Winchester, Hampshire, S zero two three nine E H. उसके बाद जब उन्होंने पाँच और छः में, 2005 और 2006 में जब उसके रिटर्न्स दाखिल किए, इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल किए, तो तब भी उन्होंने अपने आप को ब्रिटिश नागरिक बताया। और 2009 में जब उस कंपनी का dissolution letter, dissolution application file किया गया, तब भी राहुल गांधी ने अपने को ब्रिटिश नागरिक बताया। अब आप समझ सकते हैं कि राहुल गांधी जो सोनिया गांधी का बेटा है, राजीव गांधी का बेटा है, ये राजीव गांधी वही हैं जो बोफोर्स तोप दलाली के सबसे बड़े दलाल कहे जाते थे। बाद में मुलायम सिंह ने उनकी फाइलें गायब करा दी थी।
ये व्यक्ति अपने आप को सुप्रीम कोर्ट से ऊपर मानता है, ये व्यक्ति अपने आप को सीएजी से ऊपर मानता है, संसद से ऊपर मानता है, प्रधानमंत्री से ऊपर मानता है, वायुसेना प्रमुख से भी ऊपर मानता है, सबको चोर बताता है। और तो और ये व्यक्ति भारत के संविधान से भी ऊपर खुद को मानता है या खुद के परिवार को, ये जो परिवार के लोग हैं वो मानते रहे हैं। यही वजह है कि सोनिया गांधी ने 20 साल भारत में रहने के बाद यहाँ की नागरिकता तब हासिल की थी जब इंदिरा गांधी ने बहुत दबाव डाला था और वो नागरिकता जो सोनिया को मिली थी और वो नागरिकता जो सोनिया को मिली थी उसमें भी पूरे पेपर्स, पूरी प्रक्रिया को नहीं अपनाया गया था। उसी तरीके से राहुल विंसी, जी हाँ, यही असली नाम है राहुल का, राहुल विंसी एक कंपनी बनाता है ब्रिटिश में जाकर और वहां पर अपने आप को ब्रिटिश नागरिक शो करता है। वहीं दूसरी तरफ 2004 का चुनाव लड़ता है, भारत का नागरिक घोषित करके 2009 का चुनाव लड़ता है और 2014 का भी चुनाव लड़ता है, जिसको लेकर डॉक्टर Subramanian Swamy ने लोकसभा में भी एक याचिका डाली हुई थी जिसको एथिक्स कमेटी के सामने रखा गया था। उसमें कई बार उन्होंने जब दबाव बनाया तब एक बार जिसके अध्यक्ष थे लाल कृष्ण आडवाणी, उन्होंने राहुल गांधी की सदस्यता ना तो खत्म की, न ही उस पूरे में मामले में कोई निर्णय लिया, जिसकी वजह से राहुल गांधी भारत का नागरिक न होते हुए भी भारत का सांसद बना रहा। लेकिन इस बार चूंकि डॉक्टर Subramanian Swamy घोषित कर चुके हैं कि मैं इस मामले को अब नहीं छोड़ूंगा जब तक इसका फैसला नहीं हो जाएगा, यही वजह है कि 29 तारीख को यानी कि कल, यही वजह है कि 29 तारीख को यानी कि कल जो नागरिकता के सेक्रेटरी हैं यानी कि सिटीजनशिप सेक्रेटरी हैं भारत सरकार में, उन्होंने एक नोटिस स्पष्ट तौर पर जारी कर दिया है राहुल गांधी को और उसको बोला गया है कि आपको एक फोर्टनाइट यानी कि एक पाँच जो पंद्रह दिन का समय होता है उसके अंदर ही इसका जवाब देना पड़ेगा, जिसका सीधा सा मतलब है कि चौदह मई तक राहुल गांधी को इसका जवाब तथ्यों के साथ देना पड़ेगा, उसको साबित करना पड़ेगा कि या तो ये जो दस्तावेज बैंक ऑफ कंपनी में लगे थे वो झूठ थे, ये किसी और व्यक्ति ने लगाए, ये राहुल ने नहीं लगाए, या फिर उसने जो भारत की नागरिकता घोषित कर रखी थी वो उससे गलती हुई थी। दोनों ही मामलों में राहुल का फंसना तय माना जा रहा है, क्योंकि सामने जो पार्टी है, सामने जो व्यक्ति है, उसको झुटलाना और उसको हराना आज की डेट में भारत में तो संभव नहीं है। अगर ऐसा संभव रहा होता तो जब यूपीए की गवर्नमेंट चला करती थी तब सोनिया और राहुल को जमानत लेने पर मजबूर न होना पड़ता।
डॉक्टर Subramanian Swamy ने स्पष्ट किया है कि वो राहुल को प्रधानमंत्री नहीं बनने देंगे और इस बार तो अगर उन्होंने जोर लगा दिया तो राहुल सांसद भी नहीं बन पाएगा, क्योंकि कोई भी विदेशी व्यक्ति जिसने भारत की नागरिकता नहीं ली है वो भारत का सांसद भी नहीं बन सकता। और जिस तरीके से तीन तीन एफिडेविट में राहुल गांधी ने झूठ बोला है, राहुल विंसी होते हुए राहुल गांधी बताने की कोशिश की, ब्रिटिश नागरिक खुद को बताया और दूसरी तरफ भारत का नागरिक भी बताया, तो ये जो धोखा है वो ब्रिटिश की सरकार को भी दिया और भारत की सरकार को, भारत के लोगों को, 130 करोड़ लोगों को दिया। ये वही राहुल गांधी है जो भारत के प्रधानमंत्री के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगाता रहता है, जिसकी भाषा इतनी ज़्यादा निकृष्ट हो गई है कि जब हम गांव के लोगों से बात करते हैं तो गांव के कम पढ़े लिखे किसान मजदूर भी कहते हैं कि ये जो सोनिया का लड़का है ये पागल हो गया है। जिस तरीके से वो भाषा का इस्तेमाल कर रहा है देश के प्रधानमंत्री के लिए, बिना किसी सबूत के उनको चोर बता रहा है, जबकि इसका खानदान चोर है। ये बात करते हैं Amethi के भी लोग, रायबरेली के भी लोग, हमने उनसे बात की, हमने पूरे देश में जब इस बात इस बात को लेकर सवाल उठाए तो लोगों का यही कहना था कि जिस व्यक्ति को बात करने की तमीज़ नहीं है वो प्रधानमंत्री कैसे बन सकता है। सारा मामला ब्रिटिश नागरिकता को लेकर है, जिसको लेकर नामांकन तो इनका बच गया, लेकिन अब चूंकि मामला गृह मंत्रालय के पास पहुंच गया है और गृह मंत्रालय इस मामले को दबा नहीं सकता, क्योंकि डॉक्टर Subramanian Swamy इसको पूरी तरीके से फॉलो कर रहे हैं। उन्होंने Rajnath Singh को लेटर लिखा था, जो गृह मंत्री हैं, उन्हें स्पष्ट तौर पर कहा था कि इस मामले को शीघ्रता से निपटाया जाए, क्योंकि अगर ये व्यक्ति झूठ बोलकर भारत का सांसद बना रहेगा तो भारत के संविधान का अपमान होगा, भारत के तमाम 130 करोड़ लोगों का अपमान होगा। उसको लेकर आज कांग्रेस पार्टी की तरफ से सुरजेवाला ने इन सारे आरोपों को निराधार बताया और कहा कि ये तथ्यात्मक नहीं है, जैसी कि उनकी आदत है। लेकिन वो लोग जानते हैं कि वो इस तरीके से केवल मीडिया में आकर अपने पेड चैनलों के माध्यम से इसका खंडन कर सकते हैं, लेकिन न तो वो अदालत में इसका खंडन कर सकते हैं और ना ही गृह मंत्रालय में, क्योंकि डॉक्टर Subramanian Swamy जब भी कुछ करते हैं तो उसके पीछे बहुत सारा रिसर्च होता है, बहुत सारे तथ्य होते हैं। और जो पेपर्स उन्होंने 14 पेपर्स जो इस लेटर के साथ भी राहुल गांधी को भेजे गए हैं, बीसी जोशी डायरेक्टर सिटीजनशिप ने जो भेजे हैं उसमें 14 जो तथ्यात्मक पेजेस हैं वो राहुल को भेजे हैं। राहुल गांधी के वकील जब Amethi में ये सवाल पूछा गया था तो 2 दिन उन लोगों को लगे थे, जो वहाँ के निर्वाचन अधिकारी है उन्होंने उनसे 2 दिन मांगे थे, तब जाके वो कहीं उनको किसी तरीके से कन्विंस कर पाए थे, लेकिन इस बार वो कन्विंस नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये मामला अब उलझता नजर आ रहा है। और इसको लेकर बाकी जो पार्टियां हैं, जो पार्टियां समर्थन कर रही हैं कांग्रेस का और कांग्रेस के जो समर्थक दल है, उनको भी स्पष्ट करना पड़ेगा कि क्या वो ऐसे व्यक्ति का समर्थन करेंगे जो ब्रिटिश नागरिक खुद को दिखाता है और दूसरी तरफ भारत में सांसद बनता है, भारत में एफिडेविट नकली लगाता है, अपने आप को राहुल गांधी बताता है, उसके शैक्षणिक प्रमाण पत्रों में उसका नाम राहुल विंसी है और यहाँ नागरिकता के साथ साथ उसने जो जन्म तिथि अपनी दी है वो है 19 जून 1970, यानी कि उस हिसाब से राहुल गांधी की उम्र में भी फर्क नजर आ रहा है। तो सीधे तौर पर ये देश को गुमराह करने का जो काम इस परिवार ने किया है और जो करते आए हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि जब भोपाल गैस त्रासदी हुई थी तो राजीव गांधी ने उस त्रासदी के सबसे बड़े गुनहगार हत्यारे, जिसने हजारों लोगों की जान ले ली थी, एंडरसन को भगाने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई थी। और उसके साथ साथ जो तत्कालीन मुख्यमंत्री था मध्य प्रदेश का अर्जुन सिंह, उसने और राजीव गांधी ने उसको भगाने का काम किया था। उसके बाद जिस तरीके से तमाम घोटालेबाजों को, चाहे क्वात्रोची हो चाहे क्रिश्चियन मिशेल हो, उनको भगाने में इस परिवार ने जो अपनी भूमिका निभाई है, तो इन लोगों की जो विश्वसनीयता है वो एकदम से संदेह के घेरे में है और इस बार वो बुरी तरह से फंस गए हैं। चुनाव का रिजल्ट तो 23 मई को आएगा, लेकिन उससे पहले 14 तारीख तक राहुल गांधी को यह साबित करना पड़ेगा कि जो बैंकॉप्स कंपनी के लिए उसने एफिडेविट लगाया था वो झूठा था, वो भारत का नागरिक था और ब्रिटिश नागरिकता नहीं थी उसके पास। अगर वो ऐसा कहता है तो ब्रिटिश सरकार भी इसके खिलाफ कार्रवाई करेगी, क्योंकि उसने वहां पर एक कंपनी रजिस्टर कराई जिसमें वो डायरेक्टर था, सेक्रेटरी भी था, और उसमें अगर उसने झूठे तथ्य दिए हैं तो निश्चित तौर पर जो ब्रिटिश अधिकारी हैं वो भी राहुल गांधी के खिलाफ सम्मन जारी कर सकते हैं। ये मामला और आगे बढ़ेगा। देश के लोगों को अब जानने का हक है कि जो व्यक्ति अपने आप को कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष कहता है और दावा करता है कि ये पार्टी 150 साल पुरानी है, जबकि वास्तव में अगर देखा जाए तो ये कांग्रेस, जो कांग्रेस है वो इंदिरा कांग्रेस है, जो इंदिरा ने कांग्रेस को तोड़कर बनाई थी। खैर कुछ भी हो, लेकिन अब जवाब तो आपको देना पड़ेगा राहुल गांधी। आप बहुत सवाल करते हैं प्रधानमंत्री से, चोर बताते हैं प्रधानमंत्री को, लेकिन अब आपको धोखेबाज के तौर पर दिखाया गया है और आपको साबित करना पड़ेगा कि आप धोखेबाज नहीं हैं, सच्चे हैं। उसका प्रमाण राहुल गांधी को 14 मई तक देना है। अगर उसमें राहुल गांधी फेल होता है तो निश्चित तौर पर जो आखिरी चरण का चुनाव है उसमें बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है। जय हिंद, जय भारत।